सभी को नमस्कार तथा नववर्ष की हार्दिक मंगल कामनाएँ। दिसंबर का महीना साल का आखिरी महीना है। इस महीने में अनेक महापुरुषों की जन्मतिथियाँ आती हैं, जन्मदिवस आते हैं। नेकचंद का जन्मदिन भी दिसंबर के महीने में आता है। नेकचंद 15 दिसंबर 1924 को जन्मे थे। 14 जून 2015 को उनका निधन हुआ। वे यदि जीवित होते तो अंठानवे वर्ष के आज के महीने में हो जाते, निन्यानवे वर्ष पूरे कर रहे होते। उनका शताब्दी वर्ष आरंभ हो रहा है। नेकचंद का तो जन्मदिन भी कहीं मनाया जाता होगा, ऐसा मुझे विदित नहीं है। उनका शताब्दी वर्ष मनाया जाएगा, ऐसी भी कोई संभावना नहीं लगती। नेकचंद ने चंडीगढ़ में रॉक गार्डन बनाया था, अपने बूते पर, अपने परिश्रम से, अपने अध्यवसाय से, अपनी लगन से, जो ताजमहल के बाद इस देश के सबसे बड़े पर्यटन स्थलों में कदाचित गिना जाता है, या बड़ी संख्या में देश विदेश के पर्यटक उसे देखने आते हैं। नेकचंद को अमेरिका सहित यूरोप के अनेक देशों में बुलाया गया। मेरी समझ से जो उन्होंने बनाया है चंडीगढ़ में स्थान, वह विश्व के सबसे बड़े आश्चर्यों में से भी एक माना जाना चाहिए। दो साल पहले मैंने नेकचंद स्मृति शीर्षक से संस्कृत में कविता लिखी थी, वह कुछ अधूरी रही, उसका हिंदी में रूपांतर भी किया। मैं नेकचंद की स्मृति में वह कविता हिंदी रूपांतर उसका पढ़ रहा हूँ, नेकचंद की याद में।
यह कविता है या नहीं, मैं नहीं जानता। यह एक आहा, या आहाकार, हाहाकार भी कहा जा सकता है। धरती की एक आह कही जा सकती है। बिजली के टूटे कटआउट्स, चूड़ियों के टुकड़े, चीनी के फूटे प्याले, कचरे में फेंकते हुए रुक जाएँगे हमारे हाथ यकायक, और हम तुम्हें याद करेंगे नेकचंद। धरती जब घूरे का ढेर भर रह जाएगी, पानी की जगह हम पिएँगे कारखानों का धुआँ। बूढ़ी हो गई धरती की झुर्रियों भरी काया से, बूढ़ी हो गई धरती की झुर्रियों भरी काया से, सूख कर झरते जाएँगे रोए जैसे पेड़। कहीं कोई बच गई बरगद की लट, देखकर हम तुम्हें याद करेंगे नेकचंद। शहरों को छोड़कर घबराकर हिमालय की ओर उड़ेंगे गीत। हालाँकि उड़ ही चुके थे, लेकिन कविता जब लिखी तब की बात शायद है। शहरों को छोड़कर घबराकर हिमालय की ओर उड़ जाएँगे गीत, पर वहाँ भी वे वह मलबा पाकर डर जाएँगे जिसे पर्वतारोही छोड़कर गए। भालू और याक खोजते रह जाएँगे वह निर्जन स्थान जहाँ वे सुकून से बैठ सकें। मौत चाटती हुई निकलेगी मनुष्यों के शरीर। शहरों में दम घुटने पर मरमर कर समाप्त हो जाएँगी सारी प्रजातियाँ मक्खियों और मच्छरों तक की। ये जो लड़कियाँ कतार बांधे खड़ी हैं, क्या वे जानती हैं कि वे टूटी तश्तरियाँ हुआ करती थीं जिन्हें बटोर कर ले आए थे तुम? ये जो लड़कियाँ कतार बांधे खड़ी हैं, क्या वे जानती हैं कि वे टूटी तश्तरियाँ हुआ करती थीं जिन्हें बटोर कर ले आए थे तुम? फिर प्रजापति की तरह उनके एक एक टुकड़े को सही जगह लगाकर तुमने उनमें भरे प्राण, वे हंसती मुस्कुराती बच्चियाँ बन गईं। ये जो कई कतारों में खड़े लड़के प्रार्थना कर रहे हैं स्कूल में, क्या वे जानते हैं कि वे टुकड़े भर थे घूरे पर फिके हुए चीनी मिट्टी के पात्रों के?
हो सकता है तुम्हारी रचनाओं को कोई बुत शिकन ध्वस्त करने के लिए आ जाए। बुत शिकन मूर्ति भंजक आइकोनोक्लास्ट को कहते हैं। हो सकता है तुम्हारी रचनाओं को कोई बुत शिकन ध्वस्त करने के लिए आ जाए। हो सकता है उनका संहार करने के लिए बढ़ते बढ़ते थम जाएँ उसके कदम। और वह और वह कहे कि ये बुत हैं ही कहाँ? ये तो स्कूल जाने को निकली बच्चियाँ हैं और उधर वे औरतें हैं कुएँ से पानी लाने के लिए घड़े उठाए हुए। या फिर वह नाक भौं सिकोड़ कर कहे कि घूरे से बने हुए बुत, उन्हें क्या तोड़ना? काफिर उनकी इबादत करते ही कहाँ है? जब कविता कारखानों के मलबों में दबने दबने को होगी, कचरों के पहाड़ों के बोझ तले, कचरों के पहाड़ों का बोझ ढोते शहर हाँफ कर अंतिम सांस लेने को होंगे, उस क्षण हम तुम्हें याद करेंगे नेकचंद। कचरों के पहाड़ों का बोझ ढोते शहर हाँफ कर अंतिम सांस लेने को होंगे, उस क्षण हम तुम्हें याद करेंगे नेकचंद। यह भी हो सकता है कि उस कगार पर खड़े हम, जिसके आगे अनंत खट्ट है, आगे कदम बढ़ाते बढ़ाते रुक जाएँ। यह भी हो सकता है कि हम लौट आए वहाँ, जहाँ कूड़ा होती जा रही धरती के मलबे के नीचे कहीं तुम हो और तुम्हारी साँसें हैं, तुम्हारी साँसें हैं और धरती की आह है। यह भी हो सकता है कि हम वहाँ से तुम्हें बाहर निकालने के लिए हाथ बढ़ाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।